हेलो दोस्तों, वेलकम बैक. आज की मूवी एक ऐसे गैम्बलर की स्टोरी बताती है जो जुए में हमेशा जीतता है। तो चलो इस एंटरटेनिंग मूवी का एक्सप्लेनेशन देखते हैं। लिओ एक ऐसा गैम्बलर है जिसे गैम्बलिंग की दुनिया का गॉड माना जाता है, क्योंकि गैम्बलिंग किसी भी प्रकार की हो वो कभी नहीं हारता। किस्मत उस पर हमेशा मेहरबान होती है। ऐसी बात नहीं है कि वह गैम्बलिंग में कोई चालाकी या फ्रॉड करता हो, गॉड का ही उसको वरदान है। वह हमेशा अपनी आइडेंटिटी छुपा के रखता है। मीडिया में उसकी पहचान पीछे से लिया हुआ उसका एक फोटो, हाथ में जेड रिंग और चॉकलेट है जिसका वह दीवाना है। उसकी गर्लफ्रेंड जेनेट उसका फाइनेंस संभालती है, तो कजिन मिकी गैम्बलिंग का धंधा। एक दिन जापान का सबसे बड़ा गैम्बलर होकाशी उसे चैलेंज करता है कि वह उसे मेजोंग गैम्बलिंग में हराए। दोनों एक दूसरे के सामने आ जाते हैं। दोनों अपने अपने हिस्से के ब्लॉक्स हासिल करते हैं, मगर उसमें भी लियो ही जीतता है। दूसरी बाजी होकाशी की गर्लफ्रेंड चिकारा खेलती है, जो डाइस की चैंपियन मानी जाती है, मगर उसमें भी लियो एक माहिर की तरह उसे हरा देता है। वह देख के होकाशी अपनी हार कबूल करते हुए मान जाता है कि लियो सचमुच गैम्बलिंग की दुनिया का गॉड है। रात को डिनर के वक्त होकाशी लियो से कहता है कि वह हार जीत के लिए उसके साथ जुआ नहीं खेल रहा था, बल्कि वह उसका टैलेंट देखना चाहता था। अब होकाशी लियो से कहता है कि वह उसे टेन मिलियन डॉलर देने को तैयार है अगर वह सिंगापुर के गैम्बलिंग किंग लुकास को जुए में हराए। लुकास एक माफिया है और हांगकांग में मोस्ट वांटेड है। उसे भी कभी कोई जुए में हारा नहीं पाया, मगर लुकास जुए में बेईमानी करता है। होकाशी बताता है कि कुछ साल पहले उसके पिताजी लुकास के साथ जुआ खेलने बैठे, मगर लुकास ने उनके साथ धोखेबाजी की और वह जीत गया, जिससे दुखी होकर उसके पिताजी ने सुसाइड की। होकाशी बताता है कि वह खुद लुकास जैसे माफिया के साथ जुआ नहीं खेल सकता, क्योंकि वैसा कॉन्ट्रैक्ट उसने उसके क्लब के साथ किया है। मिकी लियो को लुकास के साथ खेलने से मना करता है, क्योंकि लुकास के साथ खेलने वाले कई लोग अपनी जान गंवा बैठे हैं। उसके जैसा मक्कार आदमी कोई नहीं। लियो की ना सुन के होकाशी खुद को खत्म करने जाता है, तो लियो उसे रोकता है और लुकास के साथ जुआ खेलने तैयार होता है। होकाशी अपना बेस्ट बॉडीगार्ड ड्रैगन लियो की रक्षा के लिए देता है, जो एक्स आर्मी ऑफिसर भी है और मार्शल आर्ट्स एक्सपर्ट भी। ड्रैगन लियो को अपना कार्ड देता है और उससे कहता है कि जब भी उसको उसकी मदद की जरूरत हो बस उसे एक फोन करे। अब हमारे सामने ॲन्डी आता है, जो एक मामूली गैम्बलर है। वो निकी से प्यार करता है, मगर निकी की शर्त है कि जब तक ॲन्डी पैसे नहीं कमाएगा वो उससे शादी नहीं करेगी। ॲन्डी आज तक कभी जुए में कोई गेम नहीं जीत पाया। वो गैम्बलिंग के गॉड लियो को अपना गुरु मानता है। ॲन्डी का पड़ोसी विकी उसे हमेशा हैरेस करता रहता है, तो ॲन्डी उसे सबक सिखाने के लिए विकी के रोज के रास्ते पे एक गड्ढा खोद के ट्रैप बनाता है और उस गड्ढे को कवर करके रखता है, ताकि जब विकी मॉर्निंग वॉक करने आएगा तो उसमें गिर के जख्मी होगा। यह लिओ लुकास तक पहुंचने के लिए पहले उसके राइट हैंड मार्को के साथ जुआ खेलने का फैसला करता है। मार्को भी जुए में बेईमानी करने में माहिर है। पत्ते बांटने के वक्त से ही उसकी जालसाजी शुरू होती है। तो लियो एक लेडी वेटर को पत्ते बांटने बोलता है। मार्को चालाकी करके दहले का सीक्वेंस दिखाता है तो लियो उसके ऊपर क्वीन का। देखते देखते लियो मार्को को पूरी तरह हरा देता है। मार्को लियो को हारे हुए टेन मिलियन का चेक लिख के देता है। जैसे ही लियो वहां से चला जाता है, मार्को अपने आदमियों से कहता है कि वो लियो की कार को रास्ते में रोक के उससे वो चेक हासिल करे। मगर लियो उनसे भी चालाक होता है। वह कार से जाने का दिखावा करके ट्रेन से चला जाता है। तो अब मार्को कुछ गुंडों को ट्रेन में भेजता है। मार्को के गुंडे लियो को मारने मुड़ते हैं, मगर रास्ते में ड्रैगन उनका इंतजार कर रहा होता है। वो बुरी तरह उन गुंडों की पिटाई करता है। लियो ड्रैगन को थैंक्स कह के बीच रास्ते ट्रेन रुका के वहां उतरता है। पहाड़ी के रास्ते से गुजरते हुए उसका पैर उसी गड्ढे में गिरता है जो ॲन्डी ने बनाया होता है। लियो पहाड़ी के ऊपर से गिरते हुए एक पत्थर से टकराता है और बेहोश होता है। उसके गिरने की आवाज़ ॲन्डी, उसका दोस्त गुफी और निकी सुनते हैं और उस जगह पहुंच जाते हैं। मगर विकी के बदले किसी अनजान आदमी को देख के वो उसे उठा के पास ही अपने घर लाते हैं। ॲन्डी की आंटी लियो पे घरेलू इलाज करके उसकी मलम पट्टी करती है। ॲन्डी को लियो के पॉकेट में काफी पैसे मिलते हैं, मगर निकी उन्हें चोरी करने से मना करती है। लियो के वॉलेट में कोई आईडी कार्ड भी नहीं होता तो उसकी पहचान नहीं हो पाती। रात को लियो जाग जाता है, मगर वह अपनी याददाश्त गंवा बैठा है तो उसे कुछ याद नहीं आता। वह आंटी को अपनी माँ समझ बैठता है। अब सबके समझ में आता है कि लियो अपनी मेमोरी गंवा बैठा है। उसे अपना नाम तक याद नहीं। उसका दिमाग एक बच्चे की दिमाग की तरह हुआ है। उसकी चॉकलेट खाने की दीवानगी देख के वो उसका नाम चॉकलेट रख देते हैं। ॲन्डी और गुफी की नज़र लियो के पैसे पे है तो वह रात को उसके पैसे चुराने का प्लान बनाते हैं। वह देखते हैं कि लियो ने पिलो के नीचे पैसे छुपाए हैं। रात को गुफी पैसे चोरी करता है, मगर अकलमंद लियो ने पैसे अपने मोजे में छुपाए होते हैं। अब ॲन्डी लियो को एनआरआई बना के एक जुए के अड्डे पे ले जाता है। प्लानिंग ये होता है कि लियो चेक देके अड्डे के मालिक से पैसे निकालेगा, मगर चूंकि आज सैटरडे है तो बैंक बंद रहेगी, तो वह आदमी बैंक जा नहीं पाएगा। ॲन्डी लियो से कहता है कि इंप्रेशन जमाने के लिए वो ये भी दिखाए कि वो हॉर्स रेसिंग पे भी बेटिंग खेलता है। निकी को ॲन्डी का प्लान पसंद नहीं आता। वो नहीं चाहती कि भोले भाले चॉकलेट को यानी लियो को इस तरह फंसाया जाए। तो अब लियो जुआ खेलने बैठ जाता है। अपना इंप्रेशन जमा के उस आदमी से किसी घोड़े पे पैसे भी लगा देता है और किस्मत का धनी होने की वजह से जुए में भी जीतता है। जीत से ॲन्डी और गुफी दोनों खुश होते हैं। ऊपर से ये भी पता चलता है कि लियो ने जिस घोड़े पे पैसे लगाए थे वह भी रेसिंग में जीत गया है। दोनों तरफ से पैसे आ जाते हैं, सब खुश हो जाते हैं। ॲन्डी जान जाता है कि लियो के पास कुछ तो खास बात है, वो जैसा चाहता है वैसे ही पत्ते निकलते हैं। ॲन्डी समझ जाता है कि लियो के रूप में उसकी लॉटरी निकल आई है। लियो की मदद से वह अमीर बन सकता है। अब वह अलग अलग जुए के अड्डे पे जाके गेम जीतने लगते हैं, मगर लियो की आदत है कि जब तक उसके मुंह में उसका फेवरेट चॉकलेट ना चला जाए उसका दिमाग नहीं चलता। लियो से कमाए पैसे पे उनकी अय्याशी शुरू होती है।
एक दिन निकी के पेरेंट्स ॲन्डी से मिलना चाहते हैं, मगर ॲन्डी कहीं और गया होता है, तो निकी लिओ को ॲन्डी बना के अपने माँ बाप के सामने पेश करती है। मगर लिओ का दिमाग एक बच्चे की तरह हो गया है, तो वह निकी के प्लान को चौपट कर देता है। अब ॲन्डी बड़ा गेम खेलने की सोचता है। वह एक लोकल गुंडे बोनी से $200,000 उधार लेता है। ॲन्डी को गारंटी होती है कि वह लिओ के जरिए $200,000 के 2 मिलियन करेगा, मगर गेम के वक्त लिओ बच्चे की तरह अपनी फेवरेट चॉकलेट की जिद करता है, जो ऐन वक्त पे अवेलेबल नहीं हो पाती, तो लिओ जुए में सब पैसे हार जाता है, जिससे गुस्सा होकर ॲन्डी लिओ को सड़क पे अकेला छोड़ के भाग जाता है। मगर जब वह बस से जा रहा होता है कि वो महसूस करता है कि लिओ का दिमाग एक बच्चे की तरह हो गया है, जिसका जिम्मेदार ॲन्डी ही है, तो उसे पछतावा होता है और वो वापस उस जगह पहुंचता है, मगर लिओ को ना देख के वो टेंशन में आता है। काफी ढूंढने के बाद आखिर उसे लिओ मिल जाता है। अब ॲन्डी फैसला करता है कि वो लिओ का इलाज कराएगा। वो न्यूरोलॉजिस्ट के पास लिओ को लेके जाता है। डॉक्टर ॲन्डी को बताता है कि लिओ के दिमाग की एक नस दब गई है, ऑपरेशन का खर्चा $200,000 आएगा। ॲन्डी अपना घर गिरवी रख के ऑपरेशन का पैसा जमा करता है और सिटी में लिओ को एक होटल लेके आता है। दूसरे दिन उसका ऑपरेशन होना है। वो होटल चद्दर बदलू होता है। लिओ समझ नहीं पाता कि होटल के हर रूम से अजीब सी आवाजें क्यों आ रही है और हर रूम में बलून के पैकेट क्यों रखे हैं। ॲन्डी भी उसे समझा नहीं पाता। अब जब ॲन्डी टॉयलेट जाता है तो वहां उसका सामना बोनी और उसके गुंडों से होता है। बोनी के गुंडे अपना पैसा वसूलने उसके पीछे पड़ जाते हैं। आखिर में वो उसे पकड़ के अपने साथ ले जाते हैं। यहाँ होटल में लिओ को उसके कोट में ड्रैगन का विजिटिंग कार्ड मिलता है। वो क्यूरियस होके उसे फोन लगाता है। ड्रैगन भी वहाँ टेंशन में है कि एक महीने से लिओ कहाँ गायब हुआ है, मगर दिमाग पे असर होने की वजह से लिओ ड्रैगन को पहचान नहीं पाता, मगर ड्रैगन लिओ की आवाज़ पहचान जाता है। वो कुछ बोले उसके पहले लिओ फोन कट कर देता है। यहाँ बोनी ॲन्डी के बदले निकी से $200,000 की मांग करता है। निकी के पास बोनी को देने को पैसे नहीं होते। जो पैसे थे वो उन्होंने हॉस्पिटल में लिओ के ऑपरेशन के लिए जमा किए होते हैं। तभी उसकी नज़र पास ही खड़े लिओ के पास जाती है। उसे याद आता है कि ॲन्डी के पास उसके गुरु की जो फोटो है वह भी पीछे से लिओ की तरह ही दिखता है। ऑफकोर्स वह ॲन्डी का गुरु भी लिओ ही होता है। तो अब निकी लिओ को ही गैम्बलिंग की दुनिया का बादशाह लिओ बना के बोनी के सामने पेश करती है, जो जुए में कभी नहीं हारता। मगर बोनी को निकी पे विश्वास नहीं। आखिर लिओ जितना बड़ा आदमी इतने मामूली लोगों के साथ क्यों रहेगा? मगर फिर भी वो लिओ को परखने का फैसला करता है। वो लिओ को पत्ते बांटने बोलता है। लिओ तो उसमें माहिर ही होता है, तो वह प्योर सीक्वेंस के पत्ते बोनी को बांटता है, जिससे बोनी शॉक होता है। लिओ के टैलेंट को देखने के बाद भी बोनी ॲन्डी को छोड़ने तैयार नहीं होता, तो लिओ बोनी को चाकू की नोक पे रख के ॲन्डी को वहां से छुड़ा के ले जाता है। यहाँ लिओ की गर्लफ्रेंड जेनेट लिओ के गायब होने से परेशान है। उसका फायदा मिकी उठाता है और वह जेनेट पे जबरदस्ती करने की कोशिश करता है, जिसमें जेनेट ऊपर से गिर के मर जाती है। मगर उन दोनों की बातें पासी के टेप रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड होती है। मिकी टेप को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करता है। अब मिकी मार्को से जाके हाथ मिलाता है।
उसका इरादा लिओ को ख़त्म करके उसके पैसे हड़पने का होता है। तो वो लिओ को ख़त्म करने की सुपारी मार्को को देता है, मगर लिओ कहाँ है किसी को पता नहीं। बोनी मार्को का सौतेला भाई है। उससे मार्को को पता चलता है कि लिओ जैसा दिखने वाला आदमी एक होटल में ॲन्डी नाम के गैम्बलर के साथ रुका हुआ है। तो अब मार्को अपनी पूरी गैंग लेके उस होटल पहुंच जाता है। उसी वक्त ड्रैगन ॲन्डी के कमरे में पहुंच जाता है। वो ॲन्डी को बताता है कि वो लिओ का बॉडीगार्ड है। ॲन्डी वो सुन के शौक होता है कि अब तक वो जिसे एक बेवकूफ़ आदमी समझ रहा था वह गैम्बलिंग की दुनिया का बादशाह लिओ है, उसका गुरु। तभी मार्को की गुंडे वहां पे हमला कर देते हैं तो ड्रैगन उनसे लड़ने लगता है। अब वह चारों होटल से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं, मगर मार्को के गुंडों ने होटल को चारों तरफ से घेर लिया है। ॲन्डी समझ जाता है कि वो लोग लिओ के पीछे है, तो अब वो उसे बचाने में लग जाता है। उसी मौके का फायदा उठा के मिकी लिओ को मारने जाता है तो ॲन्डी उसे बचाता है। वह खून खराबा देख के लिओ डर जाता है और होटल के बाहर भागता है, मगर वहां से जाती एक कार से टकराता है और बेहोश होता है। अब लिओ को हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है। जब उसे होश आता है तो उसकी याददाश्त वापस आई होती है, मगर अब वो ॲन्डी को और उस मेमोरी को भूल चुका है, तो वह ॲन्डी को नहीं पहचानता। ॲन्डी उसे याद दिलाने की कोशिश करता है, मगर लिओ को कुछ याद नहीं आता, जिससे ॲन्डी बहुत दुखी होता है। हॉस्पिटल से लिओ घर आता है तो उसे जेनेट की मौत के बारे में पता चलता है। वो बहुत दुखी होता है। तभी उसे होकाशी का फ़ोन आता है। लिओ को याद आता है कि उसने होकाशी को प्रॉमिस किया था कि वह गैम्बलिंग में लुकास को हराएगा। या प्लान के फेल होने से मार्को मिकी पे गुस्सा होता है। तभी वहां पे असली विलन लुकास आता है। मिकी लुकास से कहता है कि उसके और लिओ के बीच होने वाली गैम्बलिंग पे काफ़ी बड़ी बेटिंग लग चुकी है। लिओ पे एक का और लुकास पे तीन का भाव लगा है। तो अगर लुकास पे मिलियन डॉलर लगाए जाए और अगर उस गेम में लिओ को हराया जाए तो उनके पैसे तीन गुना हो जाएंगे, मगर लिओ का हराना नामुमकिन है। तो अब लुकास गेम में बेईमानी करने की सोचता है। अब इक्का, बादशाह, रानी और गुलाम इन चार बड़े पत्तों पे एक इनविजिबल इंक से मार्किंग की जाती है, जो सिर्फ स्पेशल चश्मा पहन के ही दिखाई देती है। इक्के के पीछे एक डॉट, बादशाह के पीछे दो डॉट, रानी के पीछे तीन डॉट और गुलाम के पीछे लाइन होती है। गेम के वक्त लुकास को वह चश्मा पहनना है जिससे वो बड़े पत्तों की पहचान कर सके। अब वह दिन आता है जब हांगकांग के समुंदर के बीच खड़ी एक बड़ी शिप पे यह मुकाबला रखा जाता है। लिओ होकाशी और मिकी के साथ वहां पहुंच जाता है। ॲन्डी भी वेटर के ड्रेस में वहां पहुंच जाता है। वो मौका देख के लिओ को आगाह करता है कि उसका कजिन मिकी दुश्मनों से मिला हुआ है, मगर लिओ उसका मजाक उड़ाता है। लिओ गेम की टेबल के पास पहुंच जाता है। मिलियन डॉलर से भरी बैग खोली जाती है। लुकास लिओ से कहता है कि आज उसका सत्तरवां बर्थडे है। मार्को और मिकी पत्तों को चेक करने का नाटक करते हैं। अब पत्ते बांटे जाते हैं।
पत्तों पे लगाए डॉट्स देखकर लुकास अपनी बाजी खेलने लगता है। देखते देखते फाइव मिलियन दाव पे लग जाते हैं। लिओ के सामने रखे पत्ते पे दो डॉट देख के लुकास समझ जाता है कि वह बादशाह है, मगर लिओ ने बाजी इक्के पे लगाई है। लिओ को गेम जीतने के लिए इक्के की ही पेयर बनानी है। यह सब गेम चल रहा होता है कि वहाँ बोर्ड पे ड्रैगन भी पहुंच जाता है। यहाँ अपने पास रानी का पेयर आते देख लुकास बहुत खुश होता है। अब लिओ थर्टी मिलियन की फाइनल बाजी लगाता है। दोनों तरफ आखिरी पत्ते बांटे जाते हैं, जिसमें लुकास के पास फिर से रानी आती है तो लिओ को इक्का मिलता है। अब पूरी बाजी आखिरी चौथे पत्ते पे डिपेंड है, मतलब अगर अब लिओ को इक्का नहीं मिलता तो उसकी हार पक्की है। लिओ के पत्ते के पीछे दो लाल डॉट है, जिसे देख के लुकास समझ जाता है कि वह बादशाह है, तो वह बेफिक्र रहता है। वह अपना पत्ता खोलता है तो वह चौथी भी रानी निकलती है। लुकास कंफर्म होता है कि उसकी जीत पक्की है। अब चौथा पत्ता खोलने की बारी लिओ की होती है। लिओ वह चौथा पत्ता खोलता है तो वह बादशाह नहीं, इक्का निकलता है। लिओ गेम जीत जाता है। वह देख के लुकास शौक होता है, दो डॉट होने के बावजूद वह इक्का कैसे निकला, यह उसके समझ में नहीं आता। लिओ लुकास से कहता है कि तुमने चश्मा लगाया था, मगर मैंने कॉन्टैक्ट लेंस लगाए थे। तुम्हारे मार्किंग वाले पत्ते मैंने बदले थे। इन पत्तों के पीछे मार्किंग मेरे हिसाब से हुई थी। अब वह बलि का बकरा मिकी को बनाता है और लुकास से कहता है कि इस सब साजिश में मिकी ने उसका साथ दिया था। मिकी समझ नहीं पाता लियो क्या कह रहा है। तभी लियो बड़ी अकलमंदी से छुपके से मिकी के हाथ में एक टॉय गन थमाता है। मिकी के हाथ में गन देख के लुकास मिकी को गद्दार समझ के उसे शूट कर देता है। मार्को लियो पे गन तान देता है तो पीछे से ड्रैगन गन के साथ एंट्री करता है। दरअसल मिकी ने डिस्ट्रॉय की हुई टेप लियो को मिली थी, जिससे उसे पता चल चुका था कि मिकी ने जेनेट को मारा है। वो पहले से जानता था मिकी गद्दार है। उसने गद्दार को गद्दारी से ही मारा था। मोस्ट वांटेड क्रिमिनल लुकास को हांगकांग पुलिस के हवाले किया जाता है। लियो लुकास से कहता है कि अपना सत्तरवां बर्थडे जेल में मनाना। होकाशी लियो को थैंक्स कहता है तो लियो ड्रैगन को थैंक्स कहता है, मगर वह एंडी को इग्नोर करके वहां से चला जाता है, जिससे एंडी बहुत डिप्रेस होता है। दुखी दिल से एंडी अपने घर लौटता है। अब वह पत्तों से उगता गया है। वह अपने गुरु यानी लियो की फोटो को फाड़ने जाता है कि तभी पीछे से लियो आता है। सब ने मिलकर एंडी को सरप्राइज किया होता है। लियो ने एंडी का पूरा कर्जा भी चुकाया होता है जो एंडी ने लियो के ऑपरेशन के लिए लिया था। वह एंडी से कहता है कि तुम मेरे दोस्त नहीं, भाई हो। वह एंडी से कहता है कि वह जल्दी अपना सामान पैक करे क्योंकि उन्हें लास वेगास जाना है, जो दुनिया का सबसे बड़ा जुए का अड्डा माना जाता है। मूवी यहाँ खत्म होती है। तो दोस्तों, comment में बताना आपको एक्सप्लेनेशन कैसे लगा, और हाँ, सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलना। फिर मिलेंगे नई मूवी के साथ। Thanks for watching.